हेलो एवरिबन वेलकम बैक तो मैं चैनल आज हम बना रहे इंस्टेंट उपमा प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब मैं चैनल एंड शेर प्यास हरी मिडची को हमने काट के रखा है पहले से और यह भूना हुआ एक कप उपमा है अल्रेडी से हमें भून के रखे हैं हमने तेल गरम करके रखा है हमने में शिंग दाने को फ्राइब होने रखा है और देख रहे हैं आप फ्राइब हो चुका है अल्रेडी तो इसे हम निकाल लेगे अब इसी तेल में हमें जीरा दालना है सौटे हरने दे कड़ी पत्ता और हरी मिर्स को तेल में थोड़ा फ्राइब होने दे अच्छे से फ्राइब होने दे देखो फ्राइब हो रही है इसी तरह से चाहिए हमें अब हम प्यास दाल देगे थोड़ा से नमक दाल देगे तक प्यास जल्दी फ्राइब हो जाए इस प्यास हमारा फ्राइब हो चुका है अब हम इसमें सूजी दाल देगे सूजी को प्यास हर्मिर्ची के सब अच्छे से इसे भी फ्राइब होने दे थोड़ा गुलावी रंग होए तक फ्राइब करो अच्छे से चलाते जाओ इसी तरह से हमें चलाना है बहुत इंस्टेंट बन जाता है और बहुत इजी एंड सिंपल रेसिपी है यह देखो आप कलर चेंज हो गया ने इसका पुरी तरह से घुमा ले अब हमें क्या करना है हमने एक बाउल सुजी लिया था अब उसकी लिए हमें दो बाउल सेम बाउल दो पानी लेना है हमने दो बाउल पानी दाल चुके हैं इससे यह थोड़ा सुखने आ गया है नो तो हम इसमें एक चमस शक्कर दाल देगे शक्कर से पुरा फ्लेवर बैलेंस हो जाता है सुख चुका है हमारा सुजी हम हाफ फ्लमें जूस दाल देगे इसमें हमने दाल दिया है फिर इसे अच्छी तरह से चला के हमें ढख के कम से कम दो मेंट तक कर रखना है यह देखिए कितनी अच्छी खुश्जबु आ रिए इसमें से सुजी भून के तयार है पक के तयार है अभी इसमें धनिया पत्त दाल देगे बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत दियमी हो इंस्टेंट टेस्ट यूपमा बाबाई